नेक्स्ट चैप्टर हमारा फीडबैक एंड फीडबैक Amplifier, पुनर्निवेश तथा पुनर्निवेशी प्रवर्धक। तो सबसे पहले देखते हैं कि फीडबैक क्या होता है। तो सपोज हमारा कोई Amplifier है, Amplifier का मतलब ट्रांजिस्टर ही है कॉमन इमीटर कॉन्फ़िगरेशन में। हमने उसको कुछ इनपुट दिया वी आई और उससे हमको आउटपुट मिल गया we not. अगर हम इस आउटपुट का कुछ फ्रैक्शन यानी कि टेन परसेंट या ट्वेंटी परसेंट किसी दूसरे सर्किट के माध्यम से वापस इनपुट के पास भेज दें, यानी जो आउटपुट हमें मिला है उसका ट्वेंटी परसेंट सपोज हमने वापस भेज दिया, सो जो वापस सिग्नल जा रहा है उसे नाम दे देते हैं वी एफ। तो ये वी एफ जो है ये क्या हो सकता है, या तो इस वी आई में ऐड हो सकता है या इस वी आई से माइनस हो सकता है। डिपेंड करता है कि हम जो बाहर से सिग्नल दे रहे हैं वो सेम फेज में आता है या ऑपोजिट फेज में। अब यहाँ फेज का मतलब क्या है, फेज का मतलब ये होगा कि अगर इनपुट हमारा पॉजिटिव में वोल्टेज है और आउटपुट वाला जो पार्ट हम वापस भेज रहे हैं उस पार्ट को अगर हम पॉजिटिव के साथ ही साइन, पॉजिटिव साइन के साथ ही भेजेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। लेकिन अगर हम आउटपुट को रिवर्ट करके उल्टा करके भेजेंगे तो वो क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा। तो दोनों ही कंडीशन में हमारे पास इनपुट चेंज हो जाएगा। और अगर वो पॉजिटिव होता है तो इस टाइप का फीडबैक कहलाता है पॉजिटिव फीडबैक, अगर वो माइनस हो जाता है तो इस टाइप का फीडबैक कहलाता है नेगेटिव फीडबैक। और इस जनरल, अ, कंसेप्ट को हम बोलते हैं फीडबैक, क्योंकि हमने बाहर से सि-, आउटपुट से सिग्नल लेके वापस इनपुट को फीड करवाया है और फीडबैक यानी वापस भेजा है, that is why it is called feedback, है ना। पुनर्निवेश, धनात्मक पुनर्निवेश और ऋणात्मक पुनर्निवेश। प्रिंसिपल, तो ये इसका जनरल सर्किट देख लो, ये Amplifier है, हमने इनपुट दिया वी आई और हमें आउटपुट मिल गया we not. तो यहाँ पर ये जो नेटवर्क लगा हुआ होता है ये क्या काम करता है, इसका काम ही यही होता है कि आउटपुट का कुछ फ्रैक्शन लेना है और वो देखो एरो बता रहा है कि आउटपुट से यहाँ पर सिग्नल आया, इसने उस सिग्नल का कुछ फ्रैक्शन किया और वो फ्रैक्शन जो होता है वो नॉर्मली ये बीटा नाम देते हैं अपन, बीटा को ही हम बोलते हैं फीडबैक रेशो। ओके, इस बीटा को बोला जाता है फीडबैक अनुपात या फिर फीडबैक रेशो। ये बेसिकली वैल्यू होती है परसेंटेज की, जैसा मैंने बताया कि आउटपुट का सपोज दस परसेंट भेजोगे तो बीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टेन परसेंट, ट्वेंटी परसेंट लेगा तो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी परसेंट। सो जो भी आउटपुट होगा उसके आगे बीटा लगा देने का मतलब है इतना वोल्टेज इनपुट के पास वापस चला जाएगा। अब बीटा दस रख दोगे तो दस परसेंट जाएगा, बीटा बीस रख दोगे तो बीस परसेंट चला जाएगा। वही वैल्यू वी एफ की होती है। सो देखो वी आई और वी एफ दोनों मिल जाएँगे इनपुट पे और वो वैल्यू क्या हो जाएगी, वी I F हो जाएगी। अब मैंने आपको वी I F के बारे में बता दिया, ठीक है। ये देखो वी I F जो है या तो वो प्लस हो सकता है पॉजिटिव फीडबैक के केस में या माइनस हो सकता है नेगेटिव फीडबैक के केस में, यानी दोनों अगर सेम फेज में जाएँगे तो वो पॉजिटिव फीडबैक का होगा और दोनों ऑपोजिट फेज में जाएँगे तो वो नेगेटिव फीडबैक का। तो जनरली हम क्या लिखते हैं, प्लस साइन के साथ में ही लिखते हैं। अगर स्पेसिफाई कर रखा है कि नेगेटिव लो तो ही हम नेगेटिव लेंगे। सोच रहे होंगे आपके कि नेगेटिव, नेगेटिव हम क्यों लेंगे और ये पॉजिटिव क्यों कर, अ, क्यों करते हैं। एक्चुअली पॉजिटिव फीडबैक से तो गेन बढ़ जाएगा। एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। सपोज एक Amplifier है जिसका Amplifier गेन होता है थ्री, यानी जो भी इनपुट पे आएगा वो तीन गुना कर देगा।
ऐसे में हमने पाँच वोल्ट का सिग्नल दिया और हमें आउटपुट पे कितना मिल रहा है? पंद्रह वोल्ट, क्योंकि वो उसको ट्रिपल कर रहा है। सपोज़ करो कोई दूसरा फीडबैक लगाते हैं बीटा, जो कि इस पंद्रह वोल्ट में से दो वोल्ट वापस लेके और दो वोल्ट यहाँ पर भेज देता है, ठीक है? तो अब इनपुट पे कितना हो गया? अगर पॉजिटिव फीडबैक है तो फाइव प्लस टू सेवन हो जाएगा, है ना? सेवन वोल्ट हो जाएगा। और Amplifier का काम क्या है? तिगुना करना, ट्रिपल करना। तो वो इस सात को तीन से मल्टीप्लाई करके आउटपुट पे हमें कितना दे देगा? ट्वेंटी वन वोल्ट दे देगा। तो शुरुआत में हमें पंद्रह ही मिल रहा था, अब हमें कितना मिलेगा? इक्कीस वोल्ट मिलेगा। तो इसको लगाने का फायदा हो गया। नेगेटिव फीडबैक का वैसे तो कोई फायदा, ऐसा तो फायदा है नहीं, क्योंकि उससे तो हमें वैल्यू और कम मिलेगी, क्योंकि यही अगर माइनस टू में जाता तो यहाँ हमें तीन वोल्ट मिलता और तीन का ट्रिपल होके वो नौ वोल्ट हो जाता, यानी पहले में पंद्रह मिल रहा था, अब हमें नौ ही मिलेगा। सो ऐसे में वोल्टेज जो है वो डिक्रीज हो गया, गेन कम हो गया। लेकिन नेगेटिव फीडबैक के दूसरे एडवांटेजेस और हैं जो हम नेक्स्ट आने वाले लेक्चर्स में पढ़ेंगे। अब ये इसका जनरल प्रिंसिपल है, लेकिन जो बीटा नेटवर्क हम यहाँ यूज करते हैं, वैसे ये बनता किससे है? इसमें आर हो सकता है, रेजिस्टेंस हो सकता है, कैपेसिटर हो सकता है, इंडक्टर हो सकता है, डायोड हो सकता है, ट्रांजिस्टर हो सकता है, यानी इन सब एलिमेंट से मिलकर ही इसको बनाते हैं। लेकिन इसको बनाते वक्त ये ध्यान रखा जाता है कि ये चार प्रॉपर्टीज फुलफिल हो रही है या नहीं। अब पहली प्रॉपर्टी देखो, गेन शुड नॉट चेंज, यानी अगर Amplifier इनपुट सिग्नल को तीन गुना करता है तो ऐसा ना हो जाए कि बीटा की प्रेजेंस से ये तीन गुना चेंज होके चार गुना या दो गुना हो जाए, नहीं, ऐसा कभी नहीं होना चाहिए। Amplifier का ओरिजिनल जो गेन है वो रहना चाहिए, चाहे बीटा लगाओ चाहे बीटा ना लगाओ। तो ये पहली प्रॉपर्टी हो गई इसकी कि इसका, इसकी वजह से Amplifier का जो गेन है, गेन ऑफ Amplifier, Amplifier का गेन चेंज नहीं होना चाहिए। दूसरा, इनपुट सिग्नल हमेशा Amplifier में से होकर ही जाना चाहिए, बीटा से ना गुजरे, क्योंकि आपने Amplifier के जस्ट नीचे बीटा को लगा दिया है और इनपुट सिग्नल यहाँ से आता है, तो ये तो कनेक्शन होता है वापस भेजने के लिए। सो कहीं ऐसा ना हो कि इनपुट सिग्नल जो है उसका कुछ पोर्शन Amplifier में और कुछ पोर्शन बीटा में चला जाए। तो बीटा नेटवर्क ऐसे डिजाइन करना है कि वो इस इनपुट सिग्नल को एक्सेप्ट ही ना करे, रिजेक्ट कर दे, ताकि सारा का सारा इनपुट जो है वो किसमें से होकर चला जाए, Amplifier में से होकर चला जाए। तो दूसरी प्रॉपर्टी आपको समझ में आ गई कि इनपुट सिग्नल हमेशा सिर्फ किसमें से होकर गुजरना चाहिए, Amplifier में से होकर गुजरना चाहिए। तीसरी प्रॉपर्टी है कि जो फीडबैक वाला सिग्नल है वो सिर्फ किसमें से होकर गुजरना चाहिए, बीटा नेटवर्क में से होकर गुजरना चाहिए। तो जो हमें यहाँ आउटपुट में मिल रहा है उसका कुछ पोर्शन जो हमें देना है फीडबैक, वो सारा का सारा फीडबैक किससे होकर जाना चाहिए, बीटा से होकर जाना चाहिए। ये ना हो कि हमने यहाँ पर आउटपुट में मिला और वो मुड़ के वापस Amplifier के पास ही यहीं से ही आ गया, नहीं, वो कहाँ से होकर जाना चाहिए, बीटा से होकर जाना चाहिए। नो एक्स्ट्रा लोड, इस बीटा के लगाने से इनपुट पे और आउटपुट पे एक्स्ट्रा रेजिस्टेंस नहीं आना चाहिए, क्योंकि अगर एक्स्ट्रा रेजिस्टेंस आया तो उस पे वोल्टेज का ड्रॉप होगा, हमें सिग्नल का नुकसान होगा। सो ये चार प्रॉपर्टीज जो है वो बीटा नेटवर्क की होनी चाहिए।
अब हम सिंपल सी थोड़ी सी कैलकुलेशन करते हैं। विदाउट फीडबैक जो गेन होता है, अगर हमने फीडबैक नेटवर्क नहीं लगाया तो हमने इनपुट कितना दिया था? वी आई हमें आउटपुट कितना मिला था? We note तो ए का फॉर्मूला हम जानते हैं क्या होता है? आउटपुट अपॉन इनपुट फीडबैक लगाने के बाद फीडबैक लगाने के बाद आपने देखा था वी एफ़ इससे जुड़ के मिल जाता है और अब इनपुट पे कितना सिग्नल जा रहा है? वी आई एफ़ जा रहा है और अब आउटपुट पे कितना मिल रहा है हमको? We not prime मिल रहा है, क्योंकि चेंज हो जाएगा आउटपुट भी। तो अब जो इनका रेशियो होगा, वो भी ए के इक्वल आएगा। क्यों? क्योंकि हमने ऊपर बीटा नेटवर्क की प्रॉपर्टी में पढ़ा है कि बीटा नेटवर्क की प्रेजेंस से जो गेन है, गेन का मतलब जो ए की वैल्यू है वो चेंज नहीं होनी चाहिए। इसलिए लेफ़्ट हैंड साइड में तो हमने अभी भी ए रखा है, राइट हैंड साइड में ये वैल्यू चेंज हो गई तो ये विद फीडबैक हो गया, ये विदाउट फीडबैक हो गया। ओके, इसके बाद ये जो सेकंड वाली इक्वेशन है, इस इक्वेशन से अगर आप वी आई एफ़ की वैल्यू निकालोगे तो वी आई एफ़ की वैल्यू क्या मिलेगी हमको? V naught prime upon A मिलेगा। इसके अलावा जो फीडबैक सिग्नल होता है वो कितना होता है? मैंने कहा था कि जो भी हमें आउटपुट मिलेगा उसका बीटा परसेंटेज, तो मैंने यहाँ पर प्राइम लिया है। प्राइम लेने का रीजन ये था कि हमको एक पूरा साइकिल पहले पूरा करने दो। एक साइकिल पूरा करने का मतलब ये है कि हमने इनपुट दिया, यहाँ पर आया वी आई एफ़, उसके बाद हमें मिल गया एक सिग्नल का मतलब है कि इनपुट से जाके पहले आउटपुट we note ही था, उस we note का कुछ परसेंटेज बीटा के पास गया और बीटा से वापस वो Amplifier के पास आया और Amplifier में से आने के बाद अब हमें जो आउटपुट मिल रहा है वो कितना मिल रहा है? We note prime. ये हमारा एक सर्कल पूरा हो चुका है। अब जो बीटा के पास जाएगा परसेंटेज में वो किसका परसेंटेज जाएगा? We not prime का परसेंटेज जाएगा। ठीक है, तो दूसरे साइकिल से हम ये शुरू कर रहे हैं। सो we not prime का, we not prime को जब बीटा से मल्टीप्लाई करोगे तो इतना ही पार्ट हमें कहाँ मिलेगा? फीडबैक पे। तो वी एफ की वैल्यू क्या आएगी आपकी? V naught prime into beta आएगी। अब हमारी जो जनरल इक्वेशन हमको पता है, जनरल इक्वेशन मतलब ये वाली, इसमें हम वैल्यू पुट करेंगे इक्वेशन नंबर टू से। देखो इक्वेशन नंबर टू को देखो, वी आई एफ़ की वैल्यू कितनी मिली थी अपन को, ये रही इक्वेशन नंबर टू से लिए, देखो ये यहाँ से, ठीक है, V I as it is रखो और वी एफ की वैल्यू ये यहाँ से अपन को मिली है। ठीक है, अब बस सिंपली से कैलकुलेशन करनी है। We not prime और we not prime को एक साइड लेके जब इसकी वैल्यू निकालेंगे तो हमको मिल जाएगा ये। यहाँ से अगर V naught prime upon V I की वैल्यू देखते हैं तो वो मिलता है हमको ये। अब देखो सपोज करो आपका Amplifier और बीटा नेटवर्क एक सिस्टम की तरह ट्रीट हो। एक सिस्टम का मतलब है कि इनको बॉक्स में बंद कर दो। देखो सपोज इनको एक बॉक्स में बंद कर दिया तो बॉक्स के बाहर हमें क्या-क्या दिखाई देगा? बॉक्स के बाहर से हमको केवल वो सिग्नल दिखाई देगा जो इनपुट हमने दिया है, और बॉक्स के बाहर हमको वो सिग्नल दिखाई देगा जो इन दोनों के रिजल्टेंट होने के बाद से हमको मिला है। बाकी वी एफ अंदर रह जाएगा, वी आई एफ़ भी अंदर रह जाएगा। तो जब इनको एक सिस्टम की तरह मानेंगे, यानी दोनों मिलके दोनों मिलके हमारा जो Amplifier बनेगा, अब इस Amplifier को हम बोलेंगे फीडबैक Amplifier, जो मैंने चैप्टर की हेडिंग में आपको बता रखा है। अब ये Amplifier सिर्फ Amplifier नहीं रहा, अब ये बन गया फीडबैक Amplifier. तो अब इसका गेन कैसे निकलेंगे? गेन का फॉर्मूला सिर्फ होता है आउटपुट अपॉन इनपुट। अब हमें आउटपुट क्या मिल रहा है? We not prime, और इनपुट हम हमने क्या दिया है? वी आई। तो इस कंडीशन में देखो we not prime और वी आई, इन दोनों का रेशियो है, होता है ए एफ, ठीक है। इस ए एफ को अपन बोलते हैं closed loop gain. Closed loop क्यों बोला है? क्योंकि ए और बीटा नेटवर्क मिलके देखो एक लूप बंद बन गया, क्लोज लूप में है ये, है ना, क्लोज लूप के अंदर है। और पहले जब बीटा नेटवर्क नहीं था तो सिंगल एक लाइन थी सिर्फ हमारे पास, है ना, एक लाइन मतलब ओपन लूप, है ना। तो यहाँ पर आपको समझ में आ रहा होगा कि ये जो ए है ये सिर्फ गेन तब है जब बीटा नेटवर्क नहीं है, और ये ए एफ होगा जब ए के साथ में बीटा को मिला के आपने एक ही सिस्टम मान लिया है दोनों को मिला के। तो ए को हम कहते हैं ओपन लूप गेन, इस वक्त बीटा नहीं हो तो भी हमको यही मिलेगा, और ए एफ है क्लोज्ड गेन जो हमको सिर्फ तब मिलेगा जब बीटा की प्रेजेंस भी साथ में हो। जो ए बीटा होता है इसे बोलते हैं फीडबैक फैक्टर या फिर पुनर्निवेश अनुपात। इसको बोलते हैं खुला पाश लब्धि, इसको बोलते हैं बंद पाश लब्धि, और इसको बोलते हैं पुनर्निवेश अनुपात। केस देखते हैं। So A F is equals to A upon one minus A beta में अगर ये वैल्यू नीचे वाली value one minus A beta की वैल्यू अगर एक से ज्यादा हो जाए, ये तभी पॉसिबल है जब आपके पास ए बीटा की वैल्यू कैसी हो, नेगेटिव हो। क्यों? क्योंकि देखो वन में से माइनस हो रहा है कोई टर्म, अगर कोई वैल्यू वन में से घट रही है तो वो रिजल्टेंट वैल्यू वन से ज्यादा कैसे हो सकती है? पर अगर ए बीटा की वैल्यू माइनस में हो, जैसे कि मान लो ए बीटा की वैल्यू माइनस टू हो जाए, तो वन माइनस माइनस टू कितना हो जाता है, थ्री हो जाता है, यानी एक से ज्यादा हो जाएगा। तो उस कंडीशन में हमारे पास ए एफ की वैल्यू क्या मिलेगी, ए से कम मिलेगी, और ये कंडीशन में ये फीडबैक कैसा होता है, नेगेटिव होता है। क्यों? क्योंकि हमारा ए एफ, और ए एफ क्या होता है, फीडबैक फीडबैक सर्किट लगाने के बाद जो हमको गेन मिलता है वो वैल्यू घट गई, और पहले जब हमने फीडबैक वो फीडबैक सर्किट नहीं लगाया था तब गेन हमको ज्यादा मिल रहा था, अब गेन हमको कम मिल रहा है। तो मैंने प्री थोड़ी वीडियो बैक करके देखना, नेगेटिव फीडबैक में भी मैंने आपको बताया था कि वो गेन को घटा देता है, तो यहाँ पर गेन घट गया है तो ये क्या हो जाएगा, नेगेटिव फीडबैक। और वैसे भी आप यहाँ से देखो तो ए बीटा की वैल्यू आपके पास अगर नेगेटिव आती है तो वो नेगेटिव फीडबैक होता है, पॉजिटिव आती है तो वो पॉजिटिव होता है। तो उल्टा केस में देखो लेस देन वन होगा तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, गेन बढ़ जाएगा और ये पॉजिटिव फीडबैक। अगर ये वैल्यू जीरो होती है तो ए बीटा वन हो जाएगा और इस कंडीशन में ए एफ की वैल्यू इन्फानाइट आती है। अब ए एफ जो है वो हमेशा ध्यान रखना ये गेन को रिप्रेजेंट करता है और गेन हमारा होता है आउटपुट अपॉन इनपुट। इस कंडीशन में हमें आउटपुट we not prime मिल रहा है और इनपुट हम ये दे रहे हैं। अगर ये वैल्यू इन्फानाइट आती है, अगर ये वैल्यू इन्फानाइट आती है, ये तभी हो सकता है जब वी आई की वैल्यू क्या हो जाए? ज़ीरो, क्योंकि समथिंग अपॉन ज़ीरो क्या होता है? इन्फानाइट, यानी कि आउटपुट हमें मिल रहा है जबकि इनपुट हम नहीं दे रहे हैं, यानी कि आउटपुट विदाउट इनपुट, तो बिना इनपुट दिए ही हमको आउटपुट मिल रहा है, ऐसी कंडीशन को बोलते हैं गेन का इन्फानाइट हो जाना। और ये होता है ऑक्सीलेटर यानी कि दोलित्र के केस में, जो कि इसके अगले वाला चैप्टर हम डिटेल से पढ़ेंगे, तब मैं एक्सप्लेन करूँगी कि बिना इनपुट दिए आउटपुट हमें कैसे मिलता है। इसके अलावा ये जो फीडबैक वैल्यू होती है, पुनर्निवेश की जो वैल्यू होती है, वो डेसिबल में मापी जाती है। और इसका फॉर्मूला आप डायरेक्टली याद रखिएगा, एन को एन से रिप्रेजेंट करते हैं, ये न्यूमेरिकल आ सकता है इस पे, ए और ए एफ की वैल्यू आपको देके पूछा जा सकता है कि फीडबैक बताओ कितना होगा, तो ये फॉर्मूला ध्यान रखिएगा, twenty log ten mod of A upon A F, और क्योंकि हमारा फॉर्मूला ए एफ का था ये, तो यहाँ से अगर मैं A F, A upon A F की वैल्यू निकालूँ तो वो किसके इक्वल आएगी, one minus A beta. One minus A beta को मिला के ऐसे बोलते हैं प्रतिगमन अंतर। तो न्यूमेरिकल में कंफ्यूज ना हो आपको, अगर प्रतिगमन अंतर दिया है यानी कि वन माइनस ए बीटा की वैल्यू आपको गिवन है, इंग्लिश में इसको बोलते हैं रिटर्न डिफरेंस। तो ये फीडबैक का इंट्रोडक्शन था। नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे कि नेगेटिव फीडबैक के क्या-क्या बेनिफिट हो सकते हैं।